बिस्मिल्लाइर रह्माल राहिए असलाम अलेकम वेलकम तू मैं चैनल एस्क्रीचिविटिक विबस क्या हाल जाला थीटा गया है अल्लाद अल्लाद हम सब पर अपने हिव्जों मान में रखें आमीन सुम्भा में विबस यतीन काफ हम कही के आठे के लिए रहे हैं कि थोड़ा थोड़ा सा पानी डालके ना तो फिर यह आठा गूनना है इसके आते गूनने के सारा काम होता है पकाने का आता गूनने का पकाने अभी इतना नहीं जितना आठा गूनने का काम होता है यह देखें विबर ऐसे मना जाता है यह अटा यह भी एक काम होता है बड़ा जबर्दस्ट को बनानी आती है हम अक्सर लोग बनाके मैं लेके जाती सी ना साग और साग मगई की रोती मेरी जो बड़ी बड़ी कजन रहना वो भी मेरे से इससे आज दिन तक पूछती थी यह तुम कैसे बनाती हो हमें तो यह नहीं आती बना जब मेरे अबू को यह पसांदी तो अबू के लिए मैंने बनानी शुरू की थी मुझे बड़ा शुक्त था कि अबू को जो जो चीज़े पसांदो वो मैं उन्हें बना बनाते कि लाँ देखे आज अजल लिल्ला जी पीवर्स पहले हम रोटी को ना हाथ से बड़ा करते हैं फिर हम उसे अच्छी तरह जब बरीक सी बड़ी सी हो जाती है फिर हम उसे बेल के थोड़ा सा बेलती हूं, मैं बेलंसे, फिर मैं तो हाथ से उठाके डालती हूं, वैसे ये उसके साथ भी पलडा लेती ही है, शापर समय भी पिले एक साइट से सेख लेना, पिर दूसरी साइट से पिर आई लगाकर पिर इसे करम कर ले लेना, यह देखें माशाला, मैंने चार रोटियां बनी थी, तीन कप में, चार रोटियां बनी है, तो आप भी इन्शाला बनाईएगा, आपको बड़ा पसंद आएगा, और यह द यह मेरी रोटिया फूलती भी है इसमें वीडियो में इतनी सही प्रॉपर नदर नहीं आ रहे हैं लेकिन मेरी रोटिया फूल रही थी अल्हमदलिल्ला आप भी बनाईएगा देखें यह बिल्कुल इजी सा मेतड़ है बस यह कि आटे भी डिपेंड करता है आटा बहुत अच्छा लेना पड़ता है बरीक वाला जो होता है उससे सही बनती है जी विवर्स रूपलिया त्यार है आप भी बनाईएगा खाईएगा आप में दुआ में याद रखिए कमारे चैनल यह स्क्रेटिविटी को लाइख सब्सक्राइब फॉलो दूरू कि जाएगा तैंक्यू सो मुच तैंक्स वर वाचिंग मैं चैनलों के वाज़ा लाफीज